नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का टू The Point चैनल में स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में tgt social science का प्रीवियस ईयर का पेपर सॉल्व करेंगे। देखिए दोस्तों, किसी भी एग्जाम में बैठने से पहले उस एग्जाम के प्रीवियस ईयर के प्रश्नों को सॉल्व करना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि उसी प्रकार के प्रश्न एग्जाम में पूछे जाते हैं। इसलिए आप लोग इस वीडियो को पूरा लास्ट देखिए। इस वीडियो में 8 मार्च 2019 को जो प्रश्न पूछे गए हैं हिस्ट्री विषय के अंतर्गत, उन सभी प्रश्नों को इस वीडियो में सॉल्व करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न आपके सामने है, सभी प्रश्नों को आप लोग ध्यान से देखिए और सभी प्रश्नों का उत्तर बताने का प्रयास करिए। पहला प्रश्न है दोस्तों, सत्य शोधक समाज की स्थापना निम्नलिखित में से किसने की थी? सत्य शोधक समाज की स्थापना निम्नलिखित में से किसने की थी? ऑप्शन आपके सामने है। देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा सत्य शोधक समाज की स्थापना महात्मा ज्योतिबा फूले ने की थी। सी ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा। देखिए दोस्तों, सत्य शोधक समाज की स्थापना 24 सितंबर 1873 को की गई थी। इसे भी आप लोग ध्यान रखिएगा। महात्मा ज्योतिबा फूले द्वारा 24 सितंबर 1873 को सत्य शोधक समाज की स्थापना की गई थी। इसका उद्देश्य था दोस्तों समाज सेवा करना और स्त्रियों और निम्न जाति के लोगों को शिक्षित बनाकर उनको शोषण से बचाना था। ठीक है, और ध्यान रखिएगा दोस्तों, ज्योतिबा फूले के बारे में इन्होंने दो पुस्तक लिखी थी जो काफ़ी प्रसिद्ध थी। एक है गुलामगिरी, दूसरा है सार्वजनिक सत्य धर्म। एग्जाम में पूछा जाता है। चलिए दूसरा प्रश्न देखते हैं, यंग बंगाल आंदोलन के पीछे प्रेरणा कौन था? मतलब यंग बंगाल आंदोलन के पीछे प्रेरणा स्रोत कौन थे, या फिर आप कह सकते हैं प्रवर्तक कौन थे? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों हेनरी विवियन डेरोजियो। यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। यंग बंगाल आंदोलन के प्रवर्तक हेनरी विवियन डेरोजियो थे। ये दोस्तों हिंदू कॉलेज में 1826 से लेकर 1831 तक अंग्रेजी और इतिहास के शिक्षक रहे हैं। ठीक है, इन्होंने कॉलेज के युवाओं को दोस्तों समानता, स्वतंत्रता और सत्ता के लिए प्रेरित भी किया था। तो ध्यान रखिएगा, बी ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला प्रश्न है, स्वराज भारत के राजनैतिक प्रयासों का लक्ष्य था, यह दादा भाई नौरोजी द्वारा में घोषित किया गया। कब घोषित किया गया, किस सत्र में? ऑप्शन आपके सामने है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन, कलकत्ता सत्र 1906 में। स्वराज भारत के राजनैतिक प्रयासों का लक्ष्य था, यह दादा भाई नौरोजी द्वारा कलकत्ता सत्र 1906 में घोषित किया गया था। देखिए दोस्तों, कांग्रेस का जो 22वां अधिवेशन है वह 1906 में कलकत्ता में हुआ था। इसे आप लोग ध्यान रखिएगा। इसके अध्यक्ष दादा भाई नौरोजी थे और जो मोहम्मद अली जिन्ना हैं ये दोस्तों प्रथम बार नौरोजी के व्यक्तिगत सचिव के रूप में कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में शामिल हुए थे। एग्जाम में पूछा जाता है, इसलिए ध्यान से आप लोग सुनते चलिए। इसी अधिवेशन में दादा भाई नौरोजी द्वारा स्वराज राजनैतिक लक्ष्य घोषित किया गया था। बी ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट है। निम्नलिखित में से कौन सी संभवतः भारत में प्रयोग की जाने वाली प्रथम धातु थी?
ऑप्शन आपके सामने है, यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? देखिए दोस्तों, प्रागैतिहासिक मानव द्वारा प्रयोग में लाई जाने वाली पहली धातु तांबा थी, इसे आप लोग ध्यान रखिएगा। बी ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखेंगे। प्राचीन भारतीय लेखों के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सी दो नदियों के बीच की भूमि ब्रह्मावर्त कहलाती है? तो ध्यान रखिएगा, सरस्वती नदी और वृषवती नदी। सरस्वती नदी और वृषवती नदी के बीच के क्षेत्र को ब्रह्मावर्त कहा जाता था। चलिए दोस्तों, अगला प्रश्न है। सभी प्रश्नों को आपको ध्यान से देखना है, एक एक प्रश्न को अच्छे से समझना है डिटेल में। हड़प्पा सभ्यता की पहली खगोलीय पर्यवेक्षणशाला निम्नलिखित में से किस प्राचीन भारतीय स्थल पर पाई गई है? देखिए दोस्तों, हड़प्पा सभ्यता की पहली खगोलीय पर्यवेक्षणशाला ये धौलावीरा स्थल पर पाई गई है, इसलिए डी ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा। ठीक है, धौलावीरा दोस्तों गुजरात राज्य का प्रमुख सैंधव स्थल है, इसे आप लोग याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा कर्मकांडी वेद है? ऑप्शन आपके सामने है, यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो देखिए दोस्तों, यजुर्वेद, यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट है। यजुर्वेद क्या है? एक कर्मकांडी वेद है। इसमें दोस्तों विभिन्न यज्ञों से संबंधित अनुष्ठान विधियों का उल्लेख है। ठीक है, यह वेद दोस्तों गद्य एवं पद्य दोनों में रचित है, इसे आप लोग ध्यान रखिएगा। और इसके दो शाखाएं हैं यजुर्वेद की दोस्तों, दो शाखाएं हैं, एक शुक्ल यजुर्वेद और एक कृष्ण यजुर्वेद। तो शाखाओं के बारे में पूछा जाता है यजुर्वेद के। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से क्या ईसा की प्रथम सदी के आसपास विकसित मथुरा कलाशाला में मूर्ति कला के लिए प्रयुक्त होता था? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है आप लोग बताइए। देखिए दोस्तों, मथुरा कला शैली का जन्म कनिष्क के समय में मथुरा में हुआ था। कहाँ? मथुरा में हुआ था, ध्यान रखिएगा। और इस शैली में लाल बलुआ पत्थर का प्रयोग हुआ है। तो डी ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा, लाल बलुआ पत्थर। इसमें दोस्तों बौद्ध, हिंदू एवं जैन धर्मों से संबंधित मूर्तियों का निर्माण किया गया है, इसलिए डी ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखेंगे। निम्नलिखित पर विचार करें। यहाँ पर दो कथन दिया गया है, आपको बताना है कौन सा सत्य है या कौन सा असत्य है। तो पहला है, नालंदा विश्वविद्यालय और विक्रमशिला विश्वविद्यालय दोनों पाल वंश के दौरान विकसित हुए थे। तो यह गलत है दोस्तों, ये पाल वंश के दौरान विकसित नहीं हुए थे। नालंदा विश्वविद्यालय का निर्माण दोस्तों गुप्त काल में हुआ, जबकि विक्रमशिला विश्वविद्यालय पाल वंश में निर्मित किया गया था। ठीक है, दोनों यहाँ पर कहा गया है, इसलिए पहला गलत हो गया। दूसरा है दोस्तों, नालंदा विश्वविद्यालय और विक्रमशिला विश्वविद्यालय दोनों खिलजी वंश द्वारा नष्ट कर दिए गए, यह बिल्कुल सत्य है। तो केवल दो आपका यहाँ पर सत्य है, बी ऑप्शन। ठीक है, अहमद शाह अब्दाली ने निम्नलिखित में से किस मुगल शासक के शासनकाल में सर्वप्रथम भारत पर आक्रमण किया था? ऑप्शन आपके सामने है, यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? देखिए दोस्तों, अहमद शाह अब्दाली ने अहमद शाह के मुगल शासक थे अहमद शाह, इनके शासनकाल में सर्वप्रथम भारत पर आक्रमण किया था। ठीक है, अहमद शाह दोस्तों ये मुगल शासक थे। ठीक है, तो बी ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसके लिए शेर शाह सूरी को नहीं जाना जाता है? पहला है नागरिक प्रशासन की प्रणाली का संगठन के लिए, तो इसके लिए शेर शाह सूरी को जाना जाता है। पहला रुपया जारी करने के लिए जो बीसवीं सदी तक प्रयोग होता रहा है, यह भी सही है, इसके लिए भी शेर शाह सूरी को जाना जाता है। नहरों द्वारा सिंचाई की प्रणाली शुरू करने के लिए शेर शाह सूरी को नहीं जाना जाता है। यहाँ पर आपका सी ऑप्शन गलत है और यही आपको बताना था कौन सा इसमें गलत है। देखिए दोस्तों, नहरों द्वारा व्यापक रूप से सिंचाई प्रणाली शुरू करने का श्रेय फिरोज शाह तुगलक को है, इसे आप लोग ध्यान रखिएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखेंगे। निम्नलिखित में से किसने कश्मीर में शालीमार और निशात बाग की नींव रखी? ऑप्शन आपके सामने है, यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है बी ऑप्शन जहांगीर। कश्मीर में शालीमार और निशात बाग की नींव जहांगीर ने रखी थी, इसलिए बी ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट है। देखिए दोस्तों, मुगल शासकों ने भारत में बड़े पैमाने पर उद्यानों का विकास किया है और बाबर जो है यह पहला शासक था जिसने भारत में फारस और तुर्किस्तान के ढंग के नए नए बाग बगीचों को लगवाना आरंभ किया। ठीक है, बाबर ने दोस्तों पहला मुगल उद्यान आगरा में लगवाया जिसे हस्त बहिश्त या नूर आफसान कहा जाता है, तो इसे भी आप लोग ध्यान रखिएगा। और बाबर ने दोस्तों आगरा में आराम बाग का निर्माण भी करवाया था, तो डिटेल भी आप लोग ध्यान रखिएगा। निम्नलिखित में से किस युद्ध में पहली बार तोपखाने का प्रयोग किया गया? ऑप्शन आपके सामने है, यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? देखिए दोस्तों, पहली बार तोपखाने का प्रयोग पानीपत के प्रथम युद्ध में किया गया था, इसलिए ए ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट है। पानीपत का प्रथम युद्ध बाबर व इब्राहिम लोदी के बीच हुआ था। कब हुआ था? 21 अप्रैल 1526 ईस्वी को। ठीक है, इस युद्ध में दोस्तों इब्राहिम लोदी पराजित हुआ था और मारा गया था। पानीपत के प्रथम युद्ध में बाबर ने पहली बार तोपखाने व तुलुगमा पद्धति का सफलतापूर्वक प्रयोग किया था, इसे आप लोग ध्यान रखिएगा। 1556 में दिल्ली को खोने वाला हिंदू शासक कौन था? ऑप्शन आपके सामने है, यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? देखिए दोस्तों, 1556 में दिल्ली को खोने वाला हिंदू शासक था हेमू। यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट है। हेमू का मूल नाम हेमचंद था, यह रेवाड़ी का निवासी था, जाति का वैश्य था। इसने अपने जीवन के प्रारंभिक दिनों में दोस्तों सड़कों पर नमक बेचा करता था। सुल्तान इस्लाम शाह के काल में दोस्तों यह बाजार अधीक्षक बना और आदिल शाह के काल में यह शीर्ष पर पहुंच गया। तो इसके बारे में पूरा डिटेल याद रखिएगा। आदिल शाह ने दोस्तों इसे सेनापति नियुक्त किया और अपने स्वामी की ओर से इसने 24 युद्ध लड़े थे, जिसमें 22 में विजय प्राप्त की थी। और मध्यकालीन भारत में यह एकमात्र शासक था जिसने दिल्ली के सिंहासन पर अधिकार किया था। और इसने दोस्तों विक्रमादित्य की उपाधि भी ग्रहण की थी, इसे भी आप लोग ध्यान रखिएगा। यह दिल्ली की गद्दी पर बैठने वाला अंतिम हिंदू सम्राट था और 5 नवंबर 1556 में यह पानीपत के द्वितीय युद्ध में पराजित हुआ और मारा गया था। तो बी ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट है। इसके बारे में ये सभी डिटेल आप लोग याद रखिएगा, ये सभी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके टीजीटी और पीजीटी एग्जाम के लिए। अगला प्रश्न आपके सामने है, आप लोग इसका आंसर बताइए। बाबर की मृत्यु 26 दिसंबर 1530 में हुई और उसे आगरा के आराम बाग में दफनाया गया। बाद में शेरशाह के शासनकाल के दौरान उसके शरीर को निम्नलिखित में से किस स्थान पर ले जाकर दफनाया गया? ऑप्शन आपके सामने है, यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? देखिए दोस्तों, 26 दिसंबर 1530 को बाबर की मृत्यु हो गई और इसे आगरा के चारबाग, जिसे आराम बाग कहा जाता है, वहां इसे दफनाया गया। लेकिन दोस्तों बाद में शेरशाह के शासनकाल में इसकी अस्थियों को उसकी विधवा पत्नी मुबारक यूसुफ जाई काबुल ले गई थी। कहां पर? काबुल ले गई थी और वहां पर इसे एक उद्यान में दफना दिया गया था। इसलिए आपका यहाँ पर सी ऑप्शन राइट हो जाएगा, काबुल। चलिए आगे बढ़ते हैं। ब्रिटिश काल के दौरान भारत का शीर्ष न्यायालय निम्नलिखित में से कौन सा था? ऑप्शन आपके सामने है। देखिए दोस्तों, ब्रिटिश काल के दौरान भारत का शीर्ष न्यायालय प्रिवी काउंसिल था, इसलिए सी ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट है। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन मुगल बादशाह अकबर द्वितीय की ओर से पैरवी करने के लिए बादशाह के राजदूत के साथ इंग्लैंड गए थे? ऑप्शन आपके सामने है, यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है बी ऑप्शन, राजा राम मोहन राय। देखिए दोस्तों, 1830 में मुगल बादशाह अकबर द्वितीय ने राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि देकर अपने प्रतिनिधि के रूप में इंग्लैंड के सम्राट विलियम चतुर्थ के दरबार में भेजा था, ताकि वे सम्राट के सामने मुगल बादशाह को दी जाने वाली अपर्याप्त पेंशन के बारे में बादशाह का पक्ष रख सकें, इसलिए इन्हें भेजा गया था। बी ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट है। आगे बढ़ते हैं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष कौन थी? ऑप्शन आपके सामने है। देखिए दोस्तों, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष एनी बेसेंट थी। यहाँ पर आपका डी ऑप्शन राइट है। देखिए दोस्तों, अखिल भारतीय कांग्रेस का बत्तीसवां अधिवेशन 1917 में कलकत्ता में हुआ था और इसकी अध्यक्षता श्रीमती एनी बेसेंट ने ही की थी। ठीक है, और यह कांग्रेस का अध्यक्ष बनने वाली प्रथम महिला थी। डी ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट है। आगे बढ़ते हैं। गदर आंदोलन के शुरू होने का सबसे महत्वपूर्ण कारण क्या था? ऑप्शन आपके सामने है, यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? देखिए दोस्तों, गदर आंदोलन के शुरू होने का सबसे महत्वपूर्ण कारण कामगाटा मारू घटना थी। कौन सा? कामगाटा मारू घटना थी, इसलिए सी ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, प्राचीन भारत की जोरवे संस्कृति निम्नलिखित राज्यों में से किस स्थान के नाम पर नामित की गई है? ऑप्शन आपके सामने है, यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है महाराष्ट्र। डी ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, सिंधु घाटी सभ्यता का उद्वाचन अभी तक नहीं किया गया है, निम्नलिखित कारणों पर विचार करें। यहाँ पर कारण दिया गया है और आपको बताना है क्या यह कारण सही है या नहीं। तो पहला है दोस्तों, उनकी भाषा के बारे में कोई जानकारी नहीं है। दूसरा है अभिलेखों की छोटी लंबाई। तीसरा है द्विभाषा लेखों की अनुपस्थिति। तो यहाँ पर दोस्तों जो तीनों कारण है, ये तीनों कारण सही है, जिसके कारण सिंधु घाटी सभ्यता का उद्वाचन अभी तक नहीं किया गया है। ठीक है, तो यहाँ पर आपका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। उनकी भाषा के बारे में कोई जानकारी नहीं है, जिसके कारण सिंधु घाटी सभ्यता का उद्वाचन अभी तक नहीं किया गया है। ठीक है, द्विभाषा लेखों की अनुपस्थिति और अभिलेखों की छोटी लंबाई, ये सभी कारण है। तो यहाँ पर आपका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। एक दो तीन, तीनों कारण यहाँ पर सही है। अगला प्रश्न देखेंगे, तमसो मा ज्योतिर्गमय या हमें अंधकार से प्रकाश की ओर ले चलो, यह निम्नलिखित में से किस उपनिषद से आता है? ऑप्शन आपके सामने है, यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? देखिए दोस्तों, तमसो मा ज्योतिर्गमय में अंधकार से प्रकाश की ओर ले चलो, यह युक्ति दोस्तों बृहदारण्य उपनिषद की है। किसकी है? बृहदारण्य उपनिषद की है। डी ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट है। निम्नलिखित में से कौन सा बौद्ध धर्म के विस्तार का प्रथम मूर्त साक्ष्य माना जाता है? यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? देखिए दोस्तों, बौद्ध धर्म के विस्तार का प्रथम मूर्त साक्ष्य अशोक के शिलालेख है। यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट है, अशोक के शिलालेख। अशोक के शासनकाल में बौद्ध धर्म को संरक्षण प्राप्त हुआ है। अशोक ने बौद्ध धर्म के प्रचार में दोस्तों अपने साम्राज्य की सारी शक्ति एवं साधनों को नियोजित कर दिया था। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखेंगे। पुष्यमित्र शुंग के बाद शासक कौन बना था? पुष्यमित्र शुंग के बाद शासक कौन बना था? ऑप्शन आपके सामने है। देखिए दोस्तों, पुष्यमित्र शुंग की मृत्यु के बाद उसका पुत्र अग्निमित्र शुंग वंश का शासक बना था। तो अग्निमित्र यहाँ पर आपका ए ऑप्शन राइट है। अपने पिता के शासनकाल में यह विदिशा का उपराजा था और इसने कुल आठ वर्षों तक शासन किया। आगे बढ़ते हैं, ग्वालियर के निकट बाघ की गुफाएं निम्नलिखित में से किस युग की चित्रकला का प्रतिनिधित्व करती हैं? ऑप्शन आपके सामने है। देखिए दोस्तों, ग्वालियर के निकट बाघ की गुफाएं गुप्त युग की चित्रकला का प्रतिनिधित्व करती हैं। यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट है, गुप्त युग। बाघ की गुफाएं दोस्तों बौद्ध धर्म से संबंधित हैं। अजंता के समान बाघ की चित्रकला भी प्रशंसनीय है। तो यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट है, इसे आप लोग ध्यान रखिएगा। निम्नलिखित में से कौन सा शासक मामूलक वंश का था? यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका सी ऑप्शन राइट है, बलबन। बलबन दोस्तों ये मामूलक वंश का था, इसलिए सी ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इब्न बतूता प्रसिद्ध मुस्लिम अन्वेषक जो मुहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में भारत आया, वह किस देश से था?
ऑप्शन आपके सामने है, आप लोग बताइए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है। देखिए दोस्तों, इब्न बतूता, इब्न बतूता का मूल नाम था शेख फतेह अबू अब्दुल्लाह। यह दोस्तों मोरक्को का निवासी था। कहाँ का? मोरक्को मतलब अफ्रीका का निवासी था और 1333 ईस्वी में मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में भारत आया था और 14 वर्षों तक भारत में रहा। मोहम्मद बिन तुगलक इसे दोस्तों दिल्ली का काजी नियुक्त किया था, जो 8 वर्षों तक इस पद पर रहा और इसने अरबी भाषा रेहला नामक यात्रा वृत्तांत लिखा था। अरबी भाषा में रेहला नामक यात्रा वृत्तांत लिखा था। इसे आप लोग याद रखिएगा, एग्जाम में पूछा जाता है। निम्नलिखित में से किसने 1613 ईस्वी में सूरत में अंग्रेजों द्वारा कारखाना स्थापित करने के लिए फरमान जारी करने हेतु जहांगीर को प्रभावित किया था? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है डी ऑप्शन, अंग्रेजों द्वारा पुर्तगालियों के नौ सैनिकों की स्क्वाड्रन की हार। यहाँ पर आपका डी ऑप्शन राइट है। देखिए दोस्तों, कैप्टन हाकिंस प्रारंभ में जहांगीर से सूरत में फैक्ट्री खोलने की अनुमति मांगी थी। जहांगीर उसका स्वागत करते हुए उसकी बात भी मान ली थी, लेकिन सूरत के सौदागरों के विरोध के कारण उसकी मांग नामंजूर कर दी गई और हॉकिंस 1611 में आगरा छोड़कर सूरत आ गया, जहां उसे सर मिल्डन मिल्डन के नेतृत्व में तीन अंग्रेजी जहाज मिले। सर मिल्डन ने सूरत के व्यापारियों और पुर्तगालियों के विरुद्ध प्रतिहिंसा की नीति अपनाई और पुर्तगालियों को पराजित किया था। और इस कार्य से दोस्तों जहांगीर जो है प्रभावित हुआ और इसने 1613 में अंग्रेजों को सूरत में कारखाना खोलने की अनुमति प्रदान कर दी। तो यहाँ पर आपका डी ऑप्शन बिल्कुल राइट है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, महान मुगल साम्राज्य के संस्थापक बाबर ने अपना वंश किससे जोड़ा था? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर है दोस्तों पिता के वंश से तैमूर और माता के वंश से चंगेज खां से जोड़ा था। यहाँ पर आपका ए ऑप्शन बिल्कुल राइट है। बाबर का पूरा नाम दोस्तों जहीरुद्दीन बाबर था और इसका जन्म 14 फरवरी चौदह को हुआ था। अगला प्रश्न है, फिरोज शाह तुगलक के शासनकाल में निम्नलिखित में से कौन सा कर युद्ध के दौरान प्राप्त लूट के माल का एक बटा छः था? ऑप्शन आपके सामने है। देखिए दोस्तों, फिरोज तुगलक के शासनकाल में खम्स एक प्रकार का कर था। यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट है। खम्स एक प्रकार का कर था जिसमें लूट में प्राप्त धन में सैनिकों का हिस्सा रहता था। फिरोज के काल में राज्य को लूट के माल का एक बटा छः प्राप्त होता था, इसे आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, अष्ट प्रधान जो शिवाजी के मराठा साम्राज्य के प्रशासन में सहायता करते थे के संदर्भ में निम्न में से कौन केंद्रीय प्रशासन के प्रभारी थे? ऑप्शन आपके सामने है। देखिए दोस्तों, अष्ट प्रधान जो शिवाजी के मराठा साम्राज्य के प्रशासन में सहायता करते थे, इसमें मोरो त्रिंबक पिंगले केंद्रीय प्रशासन के प्रभारी थे। मोरो त्रिंबक पिंगले, यहाँ पर आपका ए ऑप्शन राइट है। निम्नलिखित में से किस मामले में वीडी सावरकर को 1911 में अंडमान और निकोबार द्वीप समूह की कुविख्यात सेलुलर जेल में आजीवन भेजे जाने की सजा दी गई थी?
ऑप्शन आपके सामने है, यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है नासिक षड्यंत्र केस। यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट है। देखिए दोस्तों, विनायक दामोदर सावरकर का प्रचलित नाम वीर सावरकर तथा वीडी सावरकर था। ये महान कवि, विद्वान, इतिहासकार और समाजसेवी थे। 1911 में दोस्तों नासिक षड्यंत्र केस में इनको अंडमान और निकोबार द्वीप समूह के कुख्यात सेलुलर जेल में आजीवन भेजे जाने की सजा दी गई थी। तो यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट है, नासिक षड्यंत्र केस। सी आर दास की मृत्यु के बाद स्वराज पार्टी का दलों में विभाजन हो गया था और प्रतिक्रियावादी दल ने किसके लिए कार्य किया? ऑप्शन आपके सामने है, यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है ए ऑप्शन, ब्रिटिश सरकार के साथ सहयोग करके हिंदू हितों की रक्षा के लिए कार्य किया था, इसलिए ए ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट है। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से किसने भारतीय विश्वविद्यालयों में धार्मिक शिक्षा के लिए प्रबलता से वकालत की? ऑप्शन आपके सामने है, यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है बी ऑप्शन, स्वामी विवेकानंद। ठीक है, तो इसे आप लोग ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, सामाजिक कानूनों को उसे पारित किए गए वर्षों के साथ मिलान कीजिए। पहला है दोस्तों सती का उन्मूलन। सती का उन्मूलन दोस्तों ये 1829 या 1830 से आप इसे मिलान करेंगे। दूसरा है विधवा पुनर्विवाह कानून। विधवा पुनर्विवाह कानून दोस्तों 1856 में आया था, तो यहाँ पर आपका 1856 से मिलान हो जाएगा। और इसके बाद कन्या भ्रूण हत्या निषेध, कन्या भ्रूण हत्या निषेध को आप 1804 से मिलान करेंगे। किससे? 1804 से मिलान करेंगे। और दास प्रथा का उन्मूलन, दास प्रथा का उन्मूलन दोस्तों ये 1843 में हुआ था, तो 1843 से आप इसको मिलान करेंगे। तो इस प्रकार से दोस्तों आपका यहाँ पर सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। ए का थ्री, बी का फोर, सी का सेकंड, डी का फर्स्ट। ठीक है, तो सी ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, भारतीय स्थल पर गड्ढे खोदने के साक्ष्य निम्नलिखित में से किस प्राचीन स्थल पर पाए गए हैं? ऑप्शन आपके सामने है। देखिए दोस्तों, भारतीय स्थल पर गड्ढे खोदने के साक्ष्य बुर्ज होम और रंगपुर से पाए गए हैं। बुर्ज होम और रंगपुर से पाए गए हैं, इसलिए बी ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट है। बुर्ज होम कश्मीर का नवपाषाणिक स्थल है जहां गड्ढे वाले घरों के साक्ष्य मिलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा वैदिक लेख पहली बार पुनर्जन्म के सिद्धांत की प्रणालीगत व्याख्या देता है? ऑप्शन आपके सामने है, यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? देखिए दोस्तों, छांदोग्य उपनिषद में पहली बार पुनर्जन्म के सिद्धांत का प्रणालीगत व्याख्या की गई है, इसलिए ए ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट है। आगे बढ़ते हैं, निष्क निम्नलिखित में से किस काल में विनिमय के एक माध्यम के रूप में प्रयुक्त था? ऑप्शन आपके सामने है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है ए ऑप्शन, वैदिक काल। वैदिक काल में दोस्तों व्यापार का माध्यम वस्तु विनिमय था। निष्क एक स्वर्ण खंड था जिसका प्रयोग लेन देन में होता था।
आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन से कार्य अशोक द्वारा नियुक्त राजुक निष्पादित करते थे? ऑप्शन आपके सामने है, यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है बी ऑप्शन, न्यायिक कार्य। इसे याद रखिएगा। प्रशस्ति का अर्थ क्या है? देखिए दोस्तों, प्रशस्ति का अर्थ है राजा की स्तुति। क्या है? राजा की स्तुति। तो यहाँ पर आपका डी ऑप्शन बिल्कुल राइट है। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा सही युग्म नहीं है? ऑप्शन आपके सामने है, यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर डी ऑप्शन है, एलिफेंटा गुफाएं, मौर्यकाल, यह सही युग्म नहीं है। डी ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट है, बाकी तीनों सही है। निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य असत्य है? तो यहाँ पर दोस्तों आपका सी ऑप्शन देखिए, बलबन ने कुतुब मीनार का निर्माण पूर्ण करवाया था, यह बिल्कुल असत्य है, इसलिए सी ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट है। देखिए दोस्तों, कुतुब मीनार दिल्ली में स्थित है, इसका निर्माण ग्यारह सौ निन्यानवे ईस्वी में कुतुबुद्दीन ऐबक ने प्रारंभ करवाया था और 1202 से 1203 में इल्तुतमिश ने इसे पूरा करवाया था। और ध्यान रखिएगा, प्रसिद्ध सूफी संत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी के नाम पर इसका नाम कुतुब मीनार रखा गया है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसे दक्कन क्षेत्र में गुरिल्ला युद्ध नीति का प्रणेता कहा जाता है? ऑप्शन आपके सामने है। देखिए दोस्तों, दक्कन क्षेत्र में गुरिल्ला युद्ध नीति का प्रणेता मलिक अंबर को कहा जाता है, इसलिए सी ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट है, मलिक अंबर। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से दिल्ली सल्तनत के किस शासक ने स्वयं को सिकंदर ए सानी घोषित किया था? ऑप्शन आपके सामने है, यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है आप लोग बताइए। देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है सी ऑप्शन, अलाउद्दीन खिलजी ने स्वयं को सिकंदर ए सानी घोषित किया था। सी ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट है। अलाउद्दीन खिलजी दोस्तों जलालुद्दीन के भाई शिहाबुद्दीन मसूद खिलजी का पुत्र था। इसका मूल नाम दोस्तों अली गुरसास था और अलाउद्दीन खिलजी दोस्तों द्वितीय सिकंदर, सिकंदर ए सानी की उपाधि ग्रहण की थी। इसे भी आप लोग ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, रैयतवारी व्यवस्था जो ब्रिटिश भारत के कुछ भागों में शुरू की गई थी, कृषि भूमि के कृषकों से राजस्व एकत्रित करने की दो मुख्य प्रणालियों में से एक थी। यह मूल रूप से किसके द्वारा शुरू की गई थी? ऑप्शन आपके सामने है, यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है बी ऑप्शन, यह शेर शाह सूरी द्वारा शुरू की गई थी। शेर शाह के सुधारों में दोस्तों सबसे अधिक महत्व राजस्व संबंधी सुधारों को दिया जाता है, इसे ध्यान रखिएगा। राज्य की आय का मुख्य स्रोत भूमिकर अथवा लगान था इनके समय में, और इसीलिए शेर शाह किसानों की भलाई में ही राज्य की भलाई मानता था, तो इसे आप लोग ध्यान रखिएगा। बी ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट है। कौन से चिश्ती सूफी संत को चिरागे देहलवी के लोकप्रिय नाम से जाना जाता था? ऑप्शन आपके सामने है। देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है B option Sheikh Nasiruddin Mahmud. B option आपका यहाँ पर राइट है। देखिए दोस्तों, निजामुद्दीन औलिया के शिष्यों में शेख नसीरुद्दीन महमूद प्रमुख थे। इनका लोकप्रिय नाम चिराग ए देहलवी था। इन्हें आप लोग ध्यान रखिएगा। निजामुद्दीन औलिया ने दोस्तों इन्हें अपना उत्तराधिकारी घोषित किया था और ये दिल्ली नगर अर्थात उत्तर भारत के अंतिम महान चिश्ती संत थे। ठीक है, अंतिम महान चिश्ती संत थे। इन्होंने दिल्ली को अपनी शिक्षा का केंद्र बनाया और यहीं रहकर अपने गुरु के उपदेशों का प्रचार भी किया। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किसने 1909 में lieutenant colonel sir William Curzon Wyllie पर भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में क्रांति के प्रथम कार्य के रूप में आक्रमण किया? यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर ए ऑप्शन है, मदन लाल धींगरा। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखेंगे। निम्नलिखित में से किस सत्र में 1916 में पृथक निर्वाचन क्षेत्र की स्वीकृति में कांग्रेस द्वारा मुस्लिम लीग को रियायत दी गई? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर है दोस्तों बी ऑप्शन लखनऊ। इसे आप लोग याद रखिएगा, यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट है। उर्दू कवि जो द्वितीय और तृतीय गोलमेज सम्मेलन दोनों के प्रतिनिधि थे कौन थे, आपको यह बताना है। तो देखिए दोस्तों, उर्दू कवि थे मोहम्मद इकबाल। मोहम्मद इकबाल दोस्तों ये द्वितीय और तृतीय दोनों गोलमेज सम्मेलनों में भाग लिया था, इसलिए बी ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट है। निम्नलिखित में से कौन सा प्राचीन भारत के एक उपकरण परंपरा से नहीं जुड़ा है? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर है दोस्तों ग्रोसियन। डी ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट है। ग्रोसियन प्राचीन भारत की एक उपकरण परंपरा से नहीं जुड़ा था। डी ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट है। लिखित में से कौन सा ईसा पूर्व युग में प्राचीन भारतीय इतिहास की एक घटना नहीं है? ऑप्शन आपके सामने है, यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है चतुर्थ बौद्ध संगीत। सी ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट है, इसे ध्यान रखिएगा। ऋग्वेद संहिता की एक बटा चार ऋचाएं को निर्देशित करती हैं, किसे निर्देशित करती हैं? यहाँ पर आपका राइट आंसर है दोस्तों डी ऑप्शन इंद्र। तो ध्यान रखिएगा, इंद्र दोस्तों ये ऋग्वैदिक आर्यों के सबसे महत्वपूर्ण एवं प्रतापी देवता थे। इन्हें पुरंदर अर्थात किलों को तोड़ने वाला कहा गया है। यह युद्ध के नेता के रूप में भी चित्रित है। तो डी ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट है। जैन धर्म में एक पृथक संप्रदाय के रूप में श्वेतांबर की स्थापना में परिणत हुई। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? यहाँ पर आपका राइट आंसर दोस्तों बी ऑप्शन है वल्लभी। वल्लभी में परिणत हुई। बी ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, केवल एक ही शिलालेख है जिसमें अशोक ने करारोपण के बारे में बात की है, इनमें से कौन सा वह शिलालेख है? तो ध्यान रखिए दोस्तों, सी ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट है, रुम्मिनदेई स्तंभ शिलालेख है। सी ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट है, रुम्मिनदेई स्तंभ शिलालेख, इसे याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से किसने सीलोन के बौद्ध राजा मेघवर्मन को बोधगया में बिहार बनाने की अनुमति दी? ऑप्शन आपके सामने है, यहाँ पर आपका राइट आंसर है दोस्तों बी ऑप्शन समुद्रगुप्त। यहाँ पर बी ऑप्शन आपका राइट है समुद्रगुप्त। समुद्रगुप्त के समय में दोस्तों सिंघल मतलब श्रीलंका का शासक मेघवर्मन था।
एक चीनी स्रोत से पता चलता है कि मेघवर्मन ने गया में बुद्ध का मंदिर बनवाने की अनुमति प्राप्त करने के लिए समुद्रगुप्त के पास दूत भेजा था और मंदिर बनाने की अनुमति दी गई और यह विशेष बौद्ध विहार के रूप में विकसित हो गया। इसे आप लोग ध्यान रखिएगा। यहाँ पर दोस्तों आपका बी ऑप्शन समुद्रगुप्त बिल्कुल राइट है। फतवा आलमगिरी के नाम से इस्लामिक कानूनों का पूर्ण रूप से वर्णन मध्यकालीन भारत के निम्नलिखित में से किस शासक की आज्ञा से लिपिबद्ध किया गया? ऑप्शन आपके सामने है। यहाँ पर आपका राइट आंसर दोस्तों डी ऑप्शन औरंगजेब। यहाँ पर आपका डी ऑप्शन बिल्कुल राइट है। औरंगजेब के आदेश तथा संरक्षण में दोस्तों मुस्लिम उलेमाओं की एक मंडली ने शेख निजामुद्दीन अहमद की अध्यक्षता में फतवा आलमगिरी नामक वृहत संहिता की रचना की थी, जो इस्लामी कानून की एक महत्वपूर्ण पुस्तक मानी जाती है। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसे ध्यान रखिएगा। जो पॉइंट एक्स्ट्रा बताए जा रहे हैं इन्हें आप लोग जरूर ध्यान रखिएगा। निम्नलिखित में से किसे मुगल शासकों के काल के दौरान न्यायिक प्रणाली में सर्वोच्च पद पर नियुक्त किया गया था? ऑप्शन आपके सामने है। यहाँ पर आपका राइट आंसर है दोस्तों ए ऑप्शन काजी उल कजात। काजी उल कजात ए ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट है, इसे आप लोग ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से किसने महाभारत को फारसी में अनुवादित करवाकर रज़मनामा नाम दिया? देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर है ए ऑप्शन अकबर ने। किसने करवाया था? अकबर ने करवाया था। तो अकबर ने दोस्तों महाभारत को फारसी में अनुवादित करवाकर रज़मनामा नाम दिया था। तो ए ऑप्शन आपका यहाँ पर बिल्कुल राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। मुगल वंश की निम्नलिखित में से किस इमारत के डिजाइन और वास्तुकला से उस्ताद ईसा संबंधित हैं? ऑप्शन आपके सामने है। यहाँ पर आपका राइट आंसर है दोस्तों ए ऑप्शन ताजमहल। ताजमहल यहाँ पर आपका बिल्कुल राइट है। ताजमहल विश्व के अति सुंदर भवनों में से एक है। इसका निर्माण शाहजहां ने अपनी प्रिय पत्नी मुमताज महल की स्मृति में करवाया था। ताजमहल के मुख्य स्थापत्यकार उस्ताद अहमद लाहौरी थे, जिसे नादिर उल असरार की उपाधि प्रदान की गई थी और मुख्य मिस्त्री फारस का ईस खां था। इसे आप लोग ध्यान रखिएगा। यहाँ पर आपका ए ऑप्शन ताजमहल बिल्कुल राइट है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, मकबरों की अष्टभुजाकार आकृति मध्यकालीन भारत के निम्नलिखित में से किस वंश की विशेषता थी? ऑप्शन आपके सामने है। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर डी ऑप्शन है, लोधी वंश की विशेषता थी। डी ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट है। मध्यकालीन भारत में दोस्तों अष्टभुजाकार मकबरे लोधी के काल की विशेषता है। लोधी के काल को मकबरों का काल भी कहा जाता है। तो डी ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट है। तीन फरवरी अठारह सौ बयासी को भारत की ब्रिटिश सरकार ने जन निदेश के मौजूदा प्रणाली की कार्यशैली की जांच एवं उसके लोकप्रिय आधार पर विस्तार के लिए एक भारतीय शिक्षा आयोग की नियुक्ति की। निम्नलिखित में से कौन उस आयोग का अध्यक्ष था?
ऑप्शन आपके सामने है, यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या है? देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है W W Hunter. D option आपका यहाँ पर राइट है। देखिए दोस्तों, अठारह में वुड डिस्पैच द्वारा शिक्षा के क्षेत्र में हुई प्रगति की समीक्षा के लिए डब्ल्यू डब्ल्यू हंटर की अध्यक्षता में एक आयोग का गठन किया गया था, जिसका कार्य प्राथमिक शिक्षा के विकास की कार्य समीक्षा प्रस्तुत करके सुझाव देना था। तो डी ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट है। इस प्रकार से दोस्तों आज का यह वीडियो यहाँ पर समाप्त होता है। यह वीडियो आपको कैसा लगा आप लोग जरूर बताइए। अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, दोस्तों में शेयर करिए। अभी के लिए दोस्तों बस इतना ही। अब हम आपको नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।